Hello friends, welcome back to my channel. Today we are going to see chapter 3 polynomial. This is from standard 9th. ये क्लास 9th का, अ, थर्ड चैप्टर है। क्लास 9th में हमने फर्स्ट सेकंड चैप्टर जो थे दोनों हमने कंप्लीट कर लिया है। फर्स्ट सेकंड चैप्टर को हमने क्लास 9th का कंप्लीट कर लिया है। ये आज की वीडियो में हम थर्ड चैप्टर देखने वाले, that is the polynomial. अब polynomial ये क्लास, अ, 8th में भी आपने देखा, क्लास 8th में भी polynomial हमने थोड़ा सा देखा था। आज हम क्लास 9th में जो थर्ड चैप्टर में polynomial दिया गया उसे हम देखने वाले हैं। polynomial होता क्या है एंड टाइप्स ऑफ polynomial कौन-कौन से होते हैं, तो ये सारी चीज़ों को आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। So let's start today's video. देख लेते हैं polynomial क्या होता है। पहले हम डेफिनेशन के थ्रू समझते हैं एंड then हम एग्जाम्पल लेते हैं। फर्स्ट polynomial, polynomial क्या होता है? Algebraic expression in which power of the variable is positive integer is called polynomial. एक ऐसा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, maths में एक algebraic expression like five x plus three y plus two, इस तरीके से कुछ भी एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन इन विच क्या बोला गया है, पावर ऑफ द वेरिएबल। अभी यहाँ पे वेरिएबल क्या होगा वो हम देख लेते हैं। एक्स वाई जेड ये जो भी टर्म होते हैं, ये टर्म क्या होते हैं, वेरिएबल इनको हम बोलते हैं। ओके, तो अगर जो, अ, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसमें जो वेरिएबल है, वेरिएबल के जो पावर या फिर इंडेक्स दिए गए हैं वो पॉजिटिव इंटीजर होने चाहिए, या फिर हम अदर वर्ड में बोल सकते हैं वो जो है होल नंबर होने चाहिए। होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है, that is starting from 0, 0 1 2 3 4। तो इस तरीके से ये मतलब हम क्या बोल सकते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। तो इस तरीके के पॉजिटिव इंटीजर्स जो कि वेरिएबल के पावर में हो, ऐसे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को हम क्या बोलते हैं, Polynomials बोलते हैं। Clear? This is the definition of polynomial. ये जो है polynomial किस तरीके से हम डिफाइन कर सकते हैं। तो अब हम देख लेते हैं एग्जाम्पल के थ्रू कि polynomial किस तरीके से होता है, क्या होता है। यहाँ पे एक एग्जाम्पल देखिए, three x square plus two x plus five is equal to zero. पहले हम देख लेते हैं ये क्या है, this is the algebraic expression. ये हमारा एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन मतलब जिसमें एक्स वाई जेड टर्म में कुछ रहे, कांस्टेंट भी हो, नंबर्स भी हो, तो इस तरीके के टर्म को हम बोलते हैं algebraic expression. Okay, now in algebraic expression, ठीक है, ये हमारा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो गया। इसमें जो है वेरिएबल कहाँ पे है, अभी यहाँ पे जो एक्स है, this is the x, x is the variable. ये क्या है, यहाँ पे वेरिएबल है, यहाँ पे भी एक्स है, दिस इज द वेरिएबल। तो इस तरीके से यहाँ पे वेरिएबल के रूप में एक्स वाई जेड कोई भी हम अल्फ़ाबेट्स ले सकते हैं। तो इस तरीके के जो अल्फ़ाबेट यहाँ पे नंबर के साथ में होते हैं that is known as variable. Okay, अभी यहाँ पे वेरिएबल का पावर, पावर या फिर पावर को हम क्या बोलते हैं, इंडेक्स। तो यहाँ पे एक्स का पावर जो क्या है, 2 है, दिस इज द पावर। इसको हम क्या बोल सकते हैं, पावर और इंडेक्स।
This is the index of this variable. तो जो इंडेक्स हो या फिर पावर हो वेरिएबल का अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में, वो क्या होना चाहिए, होल नंबर होना चाहिए। होल नंबर मीन्स 0 1 2 3 इस तरीके से नंबर होना चाहिए, या फिर we can say positive integers होने चाहिए। देन इस तरीके के अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को हम क्या बोलते हैं, polynomial बोलते हैं। क्लियर? एक हम सेकंड एग्जांपल लेते हैं, that is two x cube plus five x plus three upon x. अभी यहाँ पे ये अलजेब्रिक एक्सप्रेशन polynomial है या नहीं, ये हमें आइडेंटिफाई करना है। तो किस तरीके से हम कर सकते हैं, सबसे पहले हमने क्या देखा था कि वेरिएबल होना चाहिए, तो यहाँ पे भी वेरिएबल है, एक्स का टर्म है, वेरिएबल है, मतलब पावर उसका पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। यहाँ पे पावर क्या है, एक्स का पावर थ्री है, मतलब ये क्या है, पॉजिटिव है। फाइव एक्स, यहाँ पे एक्स का पावर कुछ भी नहीं दिया है, मतलब क्या है, वन है, तो ये भी पॉजिटिव है। बट लास्ट हम देखेंगे तो थ्री अपॉन एक्स है, थ्री अपॉन एक्स होने की वजह से इसे जब हम ऊपर ले एक्स, तो हमने एक टर्म देखा था ए अपॉन एक्स, इस तरीके का कुछ रहता है। तो जब हम एक्स को ऊपर लेके जाते हैं तो किस तरीके से होता है, ए अपॉन माइनस एक्स हो जाता है वो। क्लियर? तो यहाँ पे जब हम थ्री एक्स को ऊपर ले जाएंगे, थ्री अपॉन एक्स है, ये क्या हो जाएगा, थ्री, जब ये एक्स ऊपर जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, three raise to minus x हो जाएगा। और यहाँ पे ये क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, इसका पावर क्या हो गया, नेगेटिव, यहाँ पे माइनस वन एक तरीके से हम बोल सकते हैं हो गया। तो माइनस वन होने की वजह से क्या हुआ, यहाँ हमने polynomial की डेफिनेशन को क्या देखा था कि पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए, बट यहाँ पे जो है डेफिनेशन में हमने देखा पॉजिटिव इंटीजर, बट यहाँ पे क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है, माइनस एक्स हो जा रहा है। एक्स का टर्म जो है माइनस कोएफिशिएंट के साथ हो जा रहा है, क्यों, क्योंकि हम यहाँ पे नीचे से ऊपर लेके उसको जा रहे हैं, तो माइनस टर्म में चेंज हो जा रहा है। अगर माइनस हो गया, अगर वहाँ पे जो इंटीजर है वो माइनस में आ गया, तो हम क्या कहेंगे कि वो जो है Polynomials नहीं है। क्या होगा, वो Polynomials, तो वो Polynomials नहीं होगा। क्लियर? तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि ये जो है दिस अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, ये जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन दिया गया है this is not a polynomial, ये polynomial नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे जो x का पावर आ रहा है वो माइनस वन हो जा रहा है। x का पावर माइनस वन होने की वजह से क्या हो गया, ये polynomial नहीं है। तो इस तरीके से polynomial कब होता है और कब नहीं होता ये हमने अभी देख लिया है। नेक्स्ट हम देखते हैं टाइप्स ऑफ polynomial कौन कौन से होते हैं। आपकी बुक में टाइप्स ऑफ polynomial जो दिया गया है, there are three types of polynomial. तो अब हम टाइप्स ऑफ polynomial पहले देख लेते हैं। तो अभी हमने polynomial क्या होता है डेफिनेशन उसका देखा और उसके एग्जाम्पल को हमने देखा। अभी हम टाइप्स ऑफ polynomial देखते हैं। टाइप्स ऑफ polynomial कितने होते हैं वो देख लेते हैं। There are mainly three types of polynomial. First one is the monomial. Monomial क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है, मोनो मतलब सिंगल। इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हो। मोनोमियल, मोनो मतलब एक सिंगल टर्म जिसमें हो। इस तरीके के polynomial को हम क्या बोलते हैं, मोनोमियल, जिसमें कि एक सिंगल टर्म हो या फिर ओनली वन टर्म हो। एग्जाम्पल के लिए हम देख सकते हैं सेवन एक्स स्क्वायर या फिर माइनस फाइव या फिर माइनस टू वाई, मतलब एक सिंगल टर्म होना चाहिए। वहाँ पे माइनस फाइव हो सकता है, माइनस थ्री हो सकता है, माइनस टू वाई हो सकता है, माइनस फाइव एक्स हो सकता है। मतलब एक सिंगल टर्म अगर होगा तो हम उसे बोलते हैं monomial. Clear? Next one is the binomial. अब बायनोमियल क्या होता है वो देख लेते हैं। बायनोमियल मतलब यहाँ पे नाम में यहाँ पे भी पता चल रहा है बाय, बाय मतलब टू होता है, तो जिसमें टू टर्म्स हो, जिसमें दो टर्म हो, that is known as binomial. तो बायनोमियल का एग्जाम्पल हम ले सकते हैं जैसे एक्स स्क्वायर प्लस थ्री, यहाँ पे एक टर्म ये हो गया, दूसरा टर्म ये हो गया, तो ये क्या हो गया बायनोमियल। यहाँ पे five x plus two, this is the binomial. Clear? या फिर हम बोल सकते हैं two y plus seven, this is the binomial. तो इस तरीके से यहाँ पे दो टर्म हो रहे हैं, first term second term, first term second term, तो इस तरीके से दो टर्म होगा तो बायनोमियल होता है। क्लियर? यहाँ पे कुछ example x square plus three x या फिर y square plus two y, तो इस तरीके के टर्म को बायनोमियल बोला जाता है। Next one is the trinomial. यहाँ पे भी नाम से ही पता चल रहा है ट्राइनोमियल। ट्राइनोमियल क्या होता है? Tri, tri means three, three के लिए हम क्या बोलते हैं? ट्राई बोलते हैं ना, trigonometry, tri means three, T R I, tri, tri means three होता है। थ्री नॉमियल मतलब जिसमें तीन टर्म हो, जिसमें थ्री टर्म्स आते हैं, that is known as trinomial. Okay, अभी ट्राइनोमियल किस तरीके से होगा, वहाँ पे नाम से पता चल रहा है थ्री टर्म मतलब x square plus two x plus five, first term second term third term. तो इस तरीके से यहाँ पे कोई भी कोएफिशिएंट चेंज हो सकता है, कोई भी नंबर चेंज हो सकता है, कोई भी वेरिएबल चेंज हो सकता है, बट थ्री टर्म्स होने चाहिए। तो इस तरीके के एक्सप्रेशन को हम क्या बोलेंगे? ट्राइनोमियल। क्लियर? तो इस तरीके से there are three types of polynomials, mainly three types होते हैं polynomial के। First one is the monomial जिसमें कि एक सिंगल टर्म होगा, सेकंड इज बायनोमियल जिसमें कि दो टर्म होते हैं, and third one is the trinomial जिसमें कि तीन टर्म होते हैं। तो आपको एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन को पूछा जा सकता है कि आइडेंटिफाई द अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन किस टाइप के हैं, मोनोमियल है, बायनोमियल है या फिर ट्राइनोमियल है। तो इस तरीके से आपको वहाँ पे आइडेंटिफाई करके वहाँ पे मेंशन करना होगा, this is the monomial, this is the binomial और this is the trinomial. Clear? तो अब हम नेक्स्ट वन देखगा। अब यहाँ पे डिग्री ऑफ polynomial क्या होता है वो हम देख लेते हैं। डिग्री ऑफ polynomial, जो पॉलिनोमियल्स होते हैं इसकी डिग्री क्या होती है ये हमें बताना होता है। फर्स्ट हम देख लेते हैं कि डिग्री ऑफ polynomial किसे बोलते हैं सब। तो यहाँ पे जो है डिग्री ऑफ polynomial, डिग्री क्या होता है पहले उसे हम देख लें, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन रहेगा उसे हम सॉल्व कर सकते हैं। तो डिग्री ऑफ polynomial, डिग्री मतलब क्या हम बोल सकते हैं, इंडेक्स भी बोल सकते हैं इसको, डिग्री या फिर इंडेक्स या फिर पावर। यहाँ पे तीन वर्ड है, first one degree, second index या फिर पावर। ये तीनों वर्ड polynomial के लिए यूज किए जाते हैं। We can say power of polynomial या फिर we can say index of polynomial या फिर हम बोल सकते हैं डिग्री ऑफ polynomial. अभी ये तीनों वर्ड का मीनिंग एक ही है, तो ये होता क्या है वो देख लेते हैं। यहाँ पे जो है सपोज एग्जांपल दिया हुआ है x cube plus three x plus two is equal to zero, this is an algebraic expression. ये एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दिया हुआ है। यहाँ पे पूछा गया है या फिर आपको बोला जाए कि यहाँ पे आइडेंटिफाई करो या फिर आप बताओ कि यहाँ पे डिग्री ऑफ polynomial क्या है, इस गिवन polynomial की डिग्री क्या है।
तो हम किस तरीके से बताएंगे? क्लियर? तो यहाँ पे हमें क्या बताना होगा? Degree. Degree is the highest power of that polynomial. Degree क्या होता है, आप इसे कहीं पे नोट डाउन भी कर सकते हो। What is the degree of polynomial? Degree of polynomial क्या होगा? Highest power of the variable. Variable का जो हाईएस्ट पावर होता है that is known as the degree of the polynomial. मैंने यहाँ पे एग्जांपल दिया, this is the polynomial. एक ये polynomial x cube plus three x plus two is equal to zero. यहाँ पे पूछा गया अगर आपको कि what is the degree of this polynomial, इस polynomial की डिग्री क्या है आप बताओ। तो यहाँ पे फर्स्ट आप डेफिनेशन चेक करो। डेफिनेशन में क्या बोला गया है? Highest power of the variable. इस polynomial में जो वेरिएबल दिया गया है उसका हाईएस्ट पावर क्या है, that is the, that is known as degree of polynomial. तो यहाँ पे वेरिएबल पहले क्या है वो हम देख लेते हैं। यहाँ पे एक्स वेरिएबल है, यहाँ पे भी एक्स वेरिएबल है, यहाँ पे this is the constant term. तो यहाँ पे वेरिएबल का जो है हाईएस्ट डिग्री क्या है, यहाँ पे क्या है एक्स थ्री एक्स के ऊपर कुछ भी नहीं है, मतलब यहाँ पे वन है, ठीक है। तो इसकी डिग्री क्या है, वन है। यहाँ पे एक्स की डिग्री क्या है, पावर थ्री है। तो हाईएस्ट क्या है इसमें से बड़ा कौन सा है, कौन सा पावर बड़ा है एक्स का, वेरिएबल का कौन सा पावर बड़ा है, this one. तो जो हाईएस्ट पावर होता है वेरिएबल का in, in given algebraic expression और given polynomial, that is known as the degree of polynomial. तो यहाँ पे डिग्री ऑफ polynomial क्या हो गया, थ्री। क्लियर? तो हम बोल सकते हैं, तो इस तरीके से हम डिग्री ऑफ polynomial को फाइंड आउट करते हैं। एक और एग्जांपल देख लेते हैं डिग्री ऑफ polynomial के लिए। एग्जांपल के लिए five x power four plus three x plus two is equal to zero. Now see here, एक और एग्जांपल के थ्रू मैं आपको ये अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ। यहाँ पे एग्जांपल है seven x power six, five x power four plus three x square plus two is equal to zero. This is an polynomial. ये क्या है, एक polynomial है। यहाँ पे अगर आपको पूछा गया कि यहाँ पे जो है what is the degree of this polynomial, इस गिवन uh, polynomial की डिग्री क्या है, तो आप किस तरीके से आइडेंटिफाई करोगे। हमने क्या uh, सीखा है कि जो गिवन polynomial होता है, जो polynomial दिया गया है उसमें जो वेरिएबल है, वेरिएबल का हाईएस्ट पावर, यहाँ पे वेरिएबल क्या है, यहाँ पे x है, यहाँ पे भी x है, यहाँ पे भी x है। तो वेरिएबल का जो पावर है वो भी पावर यहाँ पे देखो, यहाँ पे टू है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सिक्स है, लेकिन कौन सा पावर हमें लेना है, हाईएस्ट पावर, जो सबसे बड़ा हो। तो यहाँ पे टू फोर सिक्स, सबसे बड़ा कौन सा पावर है ये। तो इस तरीके से हम क्या बोल सकते हैं, seven x power six plus five x power four plus three x square plus two is equal to zero. In this polynomial degree of polynomial is six.
यहाँ पे जो डिग्री ऑफ polynomial है वो क्या है, सिक्स है। क्लियर? तो इस तरीके से जो हाईएस्ट पावर होता है वेरिएबल का, that is known as the degree of polynomial. Clear? एक और लास्ट टर्म जो दिया गया है that is the types of polynomial. अभी हमने जो टाइप्स ऑफ polynomial देखा था कि मोनोमियल है, बाइनोमियल है, ट्राइनोमियल है, ये क्या है, ये नंबर ऑफ टर्म्स, कितने टर्म्स वहाँ पे polynomial है उसके ऊपर हमने देखा था। Like x square plus three x, यहाँ पे दो टर्म है, दिस इज द बाइनोमियल। जैसे आज की वीडियो में हमने क्या क्या देखा है, व्हाट इज द polynomial. सबसे पहले हमने polynomial का डेफिनेशन क्या है वो देखा है, एग्जाम्पल उसके देखे, एंड टाइप्स ऑफ polynomial जो कि किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, टर्म्स, कितने टर्म्स उसमें अवेलेबल है उसके ऊपर टाइप्स ऑफ polynomial हमने देखा। उसके बाद में हमने डिग्री ऑफ polynomial देखा। तो अगर आज का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.